भाई बहन का ये अटूट बंधन का पर्व है, रक्षा बंधन आच है साल रक्षा बंधन पर कई शुब सयूग बन रही है, भद्रवास यूग के साथ शिवास यूग का भी सयूग है सुभध 6 बचकर 5 मिनिट से लिकर दो फ़र 1 बचकर 32 मिनिट तक भद्रा का साया भद्रा के साय में राखी बांदी पर मनाई होती है और तो फ़र 1 बचकर 32 मिनिट से लिकर शाम 4 बचकर 20 मिनिट तक राखी बांदी का शुब फूरत 6 तस्वीरे में आपको दिखा रही है, तमाम दिगज है, जुनकी कलाही पर आज राखी बांदी गई प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी की पहली तस्वीर ननी बच्ची उनी राखी बांदी दूसरी तस्वीर है, गुष्रात की गांधी नगर से जहाँ पर भुपेंद्र पटेल नजर आ रही है, उनके हाथ पर राखी बांदी की तीसरी तस्वीर है, चन्डिगर की जहाँ पर उन्होंने राकी बांदी और इस तरह से तयवहार सलिप्रेट किया इसके लावा पियुष गोयल की तस्वीर आप देख पा रहे होंगे च्छटे तस्वीर की बाद करें तो दिल्ले से आ रही है केंद्री मंत्री पियुष गोयल तस्वीर में नजर आ रही है च्छे तस्वीर और इस च्छे तस्वीर दिखाती है कि किस तरह से आज रक्षा बंदन का तयवहार यहाँ पर मनाया जा रहा है क्योंकि रक्षा बंदन यह वो तयवहार होता है जिसमें भाई अपनी बहन से रक्षा को लेकर वच्चन करता है ताउम्र पो उसकी रक्षवा करेगा ये वचन यहाँ पर दिया जुआता है और देखिए भाई और बहन की अटू टू प्रेम का जो बंधन है उसको ये धर्शाता है तो ये छे तस्वीरे भी वाकई बहुत खास है क्योंकि दिगचों की हाथ जो है आज नजर आए राखी के साथ भंदे हुए इसके लावा भी हम और तस्वीर आपको दिखा रही है तीन तस्वीर जला देखिए पहली तस्वीर है जमुकश्मीर के उरी से दूसरी तस्वीर पंजाब से अटारी की और तीसरी तस्वीर जैसलमेर से ये वो जवान जो हमारी सुरक्षा के लिए हमेश्या सरहत पर तैनात होते हैं और इन जवानों के हाथों पर राखी बांदी गई क्योंकि इन्होंने भी हमारे जिम्मादारी लिए हमारे सुरक्षा के जिम्मादारी लिए है तो ऐसे भाईयों को जो है बहनों ने राखी बांदी है तो देखे तीन तस्वीर है जमुकश्मीर की इसके लावा दूसरी तस्वीर है अटारी की और तीसरी तस्वीर है राजस सरहसी आजवे रक्षाबनन का तेवार बनाया ज़ुआ रहा है और शलिए हम आपको तस्विरे भी दिखाएंगे जोधपूर की तस्विरे दिखाएंगे हमारे साथ हमारी सयोगी राजिव गौड जोधपूर से बनियुए सायोगी शिवांगी वारे साथ जयपूर से बनी हुए सबसे पहले शिवांगी का रुक करते हैं शिवांगी चुकि आप मोथी डूंगरी गड़िश मंदिर के यहाँ पर मौजूद है जयपूर के अराधे कहा जो आता है इन गड़िशी को और अगर बात करें रक्षा बंदन तेवहार की तो किस तरह से जयपूर के अंदर आज उस्सा नज़र आ रहा है शिवांगी देखिए बिलकुल ठीक कहा अपने इंदूर जयपूर क्योंकि चोटी काशी के नाम से जाना चाता है और यहां पर हर एक त्योहार बहुत ही उत्सा के साथ मनाया जाता है मैं समय मोती डूंगरी गनेश जी के मंदर में मौझूद हूँ और आप देख सकते हैं यहां पर जो लोग है क्योंकि राखी का मूरत शुरू हो चुका है डेट बज़े से तो यहां पर आके राखी चड़ा रहे हैं गनेश जी को यहां पर कुछ लोग भी मौझूद है मैं उनसे बात करूँगे उन्होंने अभी अभी जो है राखी बांदी है गनेश जी के दर्बार आई है और पहली राखी गनेश जी के दर्बार में आके बांदी है माम हापी रक्षा बंदन तु यू आपको मैंने अभी अभी देखा कि आप राखी बान रही थी आपने अपनी राखी की शुरवात गनेश जी के मोती दूंगरी मंदर से करी है क्या कहना चाहें गिया हुआ है अज्मा आपके भाई कि मैं अपके भाइज श्रक्रीञ बात करते हैं अपको भी बांदेंगी आप कैसा मेह सूस करें विश्चाए अपनी बहन के लिए क्या सप्राइज प्लान किया तक्या जोगा कि हमने दिन की शिर्वात ऐसे पड़ी है और यह मेरे न के बांती ही रहती है और इते साथ बाखीखे ने के खालगा लगता है कि हमेशया मेरे साथ ऐसी बांती रहे है और इसके साथ हमेशया तो कुछी बनने है अ erf Allah लग डै ऑर अच्छीा रहते है कि बहुत से जो है दुरगटनाएं भी होती आई है और फिलाल हम बात करें हम मोती दुंगरी मंदिर में और आप देख सकते हैं किस तरह से बहने जो है गनेजी के दर बाहर पहुच चुकी है एक चोटी सी लड़की है अपने भाई के साथ यहां पर आई है मैं उनसे भी बात क है नहीं कोशिच करूंगी हाई हाई अपी रख्षबंदन ते यू अपकी बाही को ही बोलेगे आपी रख्षबंदन टुयू यू अपकी बहन ने आपको रांकी तो बान दी होगे ओ कि 1.30 हो गया है तो आपने पनी बहन को क्या परॉमिस दिया उसकी रख्षा का प्रॉमि इतनी प्यारी कन्या यहां पर पहुची है एक भाई की बहन गनेश जी के दर्बार में दर्शन करने पहुची है गनेश जी को भी राखी बानने पहुची है मैं कैमरावन से दर्खास करूँगी कि दिखा सके कि गनेश जी के आगे भी राखियां चड़ाई गई है इंदू जो बेहने हैं वो आखे राखियां चड़ा रही है और पहली राखी गनेश जी के मंदिर में आखे गनेश जी को बांध रही है क्योंकि चोटी काशी जो है त्योहारों के मांगले में बहुत ही उत्साह देखने को मिलता है जैपूर में चोटी काशी में और इतनी अराध्या है क्योंकि आज सावन का आखरी सोमवार और अंतिम दिम भी है इंदू तो ये सोने पे सुहागा हो गया है और आज का जो पुत् एक ही दिन इतना पावन पर विंदू, पूरी चोठी काशी में इतनी खुशी और इतना उलास का समय है, आप एक और मैम है, मैं उनसे भी बात करूँगी और उनसे जानेंगे, मैम, हापी रक्षा बंधन टु यू? हाँ, हापी रक्षा बंधन टु यू? मैमा, आप गनेजी के दरबार आई हैं, और राखी का मोरत हो चुका है, बजिस राखी बांधनी शुरू करेंगी बहने अपनी भाईयों को, आप गनेजी के दरबार आई हैं, तो आप उनको राखी बांधने आई हैं, हाँ, कैसा लग रहा है आपनी पहली राखी बांधनी को बंधन को लेके चोती काशी जैपुर में दिखाए दे रही है, सारी बेहने जो है, पहली राखी गनेज जी को बान देए हैं, और पिर अपने भाईयों को, क्योंकि कहा जाते है, किसी भी काम की शुरवात की जाए, तो पहले गनेश जी के दरबार से गनेश जी से की जाती है तो बेहने जो है गनेश जी को राखी बानती नजोर आ रही है और उतना ही उत्सा चोटी काशी जैपुर में हर एक घर में हर एक घर में बेहने अपने भाईयों को राखी बानना शुरू कर चुकी होंगी यूझकि देड़ बजे से इस बार का राखी का मूरत था तो देड़ बज चुके हैं और देड़ बजे से 10 मिरेट उपर है इंदो लेकिन मुझे पता है कि जो बेहने होंगी उनको बिलकुल भी इंतिजार करना पसल नहीं आ रहोगा क्योंकि देड़ बजे का मूरत खाली पे जोआ दिए क्यों मेरे साथ नहीं है तो अगर हम बात करें जिनके भाई उनकी बहनों के साथ नहीं है तो इस बार डाग घरों से भी या उनके भाईयों को उन्होंने राखी बेजी होगी तो बिलकुल शुवाएंगी क्योंकि जिस तरह सी तेवहार यहापर मनाया देखें दू जोट्वराजसम के सांस्कतिक राजदानी है आज कितना पवित्त है पुनिमा का दिन है और आखिरी सोंवार है सावन का और सावन के आखिरी सोंवार के साथ देखिए कि रख्शा बंदन का परभजाय महरत के साथ सब लोग एक बच करके 30 मिरट के इंतजार कर है यह परंपरा है यह एक सिस्टम है और देखिए इस कल्चर को हम बिल्कुल भी अलग नहीं कर सबते अपने जीवन से सबसे बड़ी बात देखिए कि कि किसी भी राकी का तिया जलाए जाता है और दिया दियोतक होता है प्रगती का और देखिए कि साथ में अगर रस्म की परिहार है वो सोचल वर्कर यह लोग मिलकर के परिवारी गूप से यह यह जीज तस्वीर है वो बहुत खुब सुरूत है और सबसे बड़ा संदेश यह भी है कि भाई बहन की रक्षा का बड़ा ही प्यारा परव है बॉर्डर पर जवान जो हैं वो अपनी बहनों को पाश पुश्डिक करते हैं कि क्या नाम बेट आपका है आप कैसे त्याहर को कैसे मना राकी को मनाते हैं पली चोड़ी सी बच्ची है शायद बोल नहीं पा रही है लेकिन बड़ी बहें से बुश्चा कैसे खिला लेकिन जर्व ज़ूकित जन्म्रदात्री से बात करते हैं तो वही चीज रहती है और राखी के लिए सबसे पहले अभी जैसे आप समझ रहें कि अभी आज बद्राकाल चल रहाता सुबह तो बद्राकाल जब समाप्त हुआ तब हमने ठाल में पहले ये बनाया स्वास्तिक पहले स्वास्तिक के पूजा हुई उसके बाद में जो है ये बच्चे आपस में राखी बांदें ताकि कहते हैं कि जो भी बद्राकाल का जो समय है जो अशुब समय है वो अशुब समय अपना उनका निकल गया है और अब जो है अब शुब ही शुब समय है तो शुब मौरत के समय बताया गया सुबह का तो जो भी बुरी बलाएं हैं वो सारी बुरी बलाएं दूर हो जाए और लाटिक यह बच्चों के इसाब से देखा जाए और वड़ों के लिए हम लोगों का बराबर है क्योंकि अगर ब्रद्राकाल है तो बच्चों पर कस्ट नहीं आए और हमारे भायों पर भी कस्ट नहीं आए तो मौरत के साबसे हम लोग उसको अच्छे से तैवार को मनाते हैं और भाई बहन का रिष्टा इतना पवित्रा है जैसा कि पूरे संसार में आपको बता है कि उसकी साबसे हम गर हम देखते हैं तो बहुत अच्छे से शुक्षांती परिवा कि हम लोग कामनाय करके अपना परिवार के साथ में फेस्टिवल बनाते हैं आप देख सेकते हैं कि चोटा सा बिनाय है वो भी उसक्रारा और साथ देखिए कि कृश शिव जो नाम बड़े अजीवर देखिए मैसिज कितना बड़ा कितना भाई बहन में प्यार यह तस्वीर हो जाते हैं यह बच्पन होता है और जब बच्पन होता है तो अब बच्पन में समझ सकते हैं यह जो भाव हैं बड़े ही अच्छे लगते हैं और यह अंदाज जो है वो यादे जो है वो जीवन बरती है जो तुर में अगर बात करें तो चुकि आए बहनों के लिए सरकार जो सुविधा की है रोड़ेस के अंदर आज बस फिर एतर फिर वहां बाहूल देखा गया कल लवकुष में अंतराश्य ब्रावन फ्रेडरेशन की और से कारिक्रम वह देखा गया तो देखा गया तो अनिशन तो देखिए एक तस्वीर यह देखिए जिस तरीके से भाई के आ आज के दिन ज्यादा में तो बढ़ जाता है लेकिन जिस तरीके से यह तस्वीर है बड़ी खुशता है और आप देखिए कि परोस के जो बच्चे हैं वो भी एक दुस्रे के घर जाते हैं राकी बदवाने के लिए पहुशे हैं और मुसकरार देखिए बच्चों के चेरे क इन दो इन्हों समझा जाए सकता है कि ये ये त्योहार बड़ी खुशे का त्योहार है अपरतों का त्योहार है पियार के बंदन को और मजुट करने का त्योहार है जी बिल्कुल राजीव बहुत खास तस्वीर है और जिस तरह से आपने कहा कि जो पड़ावस की बच्चरी है वो भी यहाँ पर पहुंचती है उनको भी राखी भान दी जाती है और शायद यह जो तेवहार है हमें दिखाता है कि जो हमारे आसपास वाले है वो भी हमारे भाई और भी हमारी बहन है और उनकी भी रक्षवा करना हम सभी के जम्यदारी है जैसे कि हम अभी देख रहे हैं कि किस तरह का घटना कराम चल रहा है उन्हें देश की बात करें आए दिन महिलाओं के साथ किस तरह का वैवार होता है वो भी हम देखते हैं ऐसे में इस रक्षा बंदन के तेवहार पर राजीव कहीना के संकल्प लेने की जरूत है कि हम अपनी बहनों की रक्षा तो करेंगी ही लेकिन हमारे आसपास हर उस बहन की भी रक्षा करेंगे जिसकी रक का करतव है वह हर बहन का ध्यान रखे और देखिए इस तरी की गटनाएं हो रही है दिल रो पड़ता है देखिए यह संवेद्र नाओं का विश्रह है लेकिन चुकि तरनीजा मुनरा ठोड़े कवियत्रे भी है और कई सारे प्रुसकार से आप कैसे देखते हैं क्योंकि आए जब बहनों के साथ कुछ बहुत गलत हो जाता तो बहुत दिल दुखता है जी सर आजकल जैसे अभी काली के नियूज में अगर आपन देखें तो यह बहुत ही दर्दना घटना जो हुई आज जोत्पूर के अंदर यह बहन के साथ में छोटी सी बच्ची के साथ में आप द दूसरों की बहने हैं दूसरों की बेटियां हैं उनको लेकर भी आपको प्रोटेक्टिव होना चाहिए अगर कहीं पर कोई रात को अगर दिख रही है कहीं पर बाहर दिख रही है तो अपन बेटियों पर रोक लगाते कि तुम रात को मत जाओ अपन बेटों को भी तो कह सक कि तुम रात को घर में रहो ताकि बेटियां भी सुरक्षित रहे और बेटियां तो घर में है तो बेटियों को घर में रखो और बच्चों को जो है जो लड़के हैं उनको एक अच्छी शिक्षा दो कि जो सारी बेटियां है वो आपकी बेहने ही हैं और आपकी बेहन के समान ह तो जिस तरह आप अपनी बहन को लेके प्रोटक्टिव हो जाते हो ना हर चीज में कि तुम बाहर नहीं जाओ तुम ये मत करो तुम वो मत करो और दूसरी बहनों के साथ में आप करते हो तो ये अच्छी बात नहीं है अची हो नीजी अगर अभी से ही नहीं करेंगे तो फिर आगे जाके जनरेशन क्या सीखेगी अभी हम अवेर करेंगे बच्चों को तब कहीं जाकर के बच्चे आगे जाकर के उन चीज़ों के साथ में awareness दिखाएंगे तो मैं चाहती हूं आज के दिन अपने बच्चों से भी और दूसरे बच्चों से भी यही prayer करूंगी कि आप अपने बच्चों को अपना बच्चा समझ के अपने भाई बैनों को अपना समझ के आगे बढ़ें और अपने बैनों का at least protection के साथ में दूसरों का भी protection लें और खुद का भी protection के साथ में अपने बच्चों को सेफ रखें आप देखिए कि एंदू जो आपने विशेच छेड़ा उस वक्त जो अपने पन के और रिष्टों में जिस तरह के से उनको देकर तार छेड़ा कि एक संकल्प आज के दिन गठना ननके दर्द देने का काम करती है कम से को आज भाई बयान के रक्षा का दिन है पभुतित्ता का दिन है यह संकल्प होना चाहिए यह जूत्पूर की तस्फurança हमने दीखिए कि कि सटरह से रक्षाबंनन की तेम्हार को यहाँ पड़रन काल समाप्त होचुका है और चुरू हो चुका है जैपूर में आप चुकी मौजूद है जैपूर के राध्य देव गणिश मंदिर्म के यहाँ बर तो ऐसे में शिवागी हम चाहेंगे कुछ और लोगों से भी आप बात करें कुछ और तस्वीरे भी मारी दर्शकों को ज़रा दिखाए शिवागी बिलको लिंदू में आपको अभी तस्वीरे दिखाना चाहूँगी है मैं दर्शकों को दिखाना चाहूँगी देखिए जरूरी नहीं कि हर घर में एक भाई हो लेकिन यहाँ पे दो चोटी चोटी बहने आई हैं और उनके भाई हैं गणेश जी उनको राखी बानने आई हैं आप देख सकती हैं किस तरह से वो वेट कर रही हैं कि उनकी राखी गनेश जी तक पहुचे और वो गनेश जी को राखी दे पाएं और बांत पाएं क्योंकि जरूरी नहीं हर गर में भाई हो लेकिन हर घर में गनेश जी के रूप में भाई जरूर होता है तो आप देख सकत इनके कोई बाई नहीं है और इनका बाई तब कुछ गणेजी है देखे माम बहुत अच्छा मेसेज आप दे रही है फोस्ट इंडिया के जरीये आपकी दोनों बेटियों को अप गणेजी मंदल आए और यह कहना है कि बालिकाओं को और लड़कियों को प्रमोट करना इस तरह से बहुत ही अच्छी बात है कि राजिस्तान माना जोता है कि लड़कियों को इतना आगे नहीं जाने देते हैं लेकिन बदलाव आरा है और आप उस बदलाव के पहलू दिख रहे हैं मुझे बहुत अच्छी बात है यह दो बेटिया है अपके और उनको रक्षा बंधन के मौके पर गनेजी से यहां पर राखी बनवाने आए हैं तो एक संकल्प लेंगे माम राखी से पहले रक्षा यह फर्स्ट इंडिया का नारा चलता आया है अन्दे काउंट ओफ त्री बाइवस गनेजी है इंदो गनेजी हर एक के भाई के रूप में हर बहन की हर महिला की रक्षा कर रहे हैं और आप देख सकते हैं इतना उत्सा मोती डूंगरी मंदर में देखने को मिल रहे हैं ना की सरफ मोती डूंगरी मंदर में बल्की चोटी काशी के हर घर में हर मंदर में नजरिया ये नजारा देखने को मिल रहा होगा आप देख सकते कि इस तरह से उत्सा के साथ यहां पर लोग आ रहे हैं राखी बानने आ रहे हैं गनेजी को मैं कैमेरामैन को दर्खास शिवांगी एक बार आपको रोखना चाहूंगी मैं गोविन देव जी मंदर की तस्वीरे जरा दर्शकों तक निखा लेते हैं कि किस तरह से देखिए महन जो है वो यहां पर गोविन देव जी को राखी बान रही है ठाकूर जी की यहां पर राखी बाननी जा रहे हैं क्यो शुरू हो चुका है बहन अपने भाई को राखी बान रही है लेकिन ठाकूर जी की यहां पर दिखिए राखिया किस तरह से चड़ाई जा रही है तो बहुत खास स्विरम आपको दिखा रहे हैं को बिन देव बंदर से किस तरह से यहां पर मेहन की द्वारा प्रभू श्री गणीश को राखी बान दी जा रही है क्योंकि बेहत खास साज का दिन है दो मायनों में खास सावन का आखरी सूमवार है और रक्षा बंदन त्यमहार है ऐसे में प्रतम पूछनी है भगवाल श्री गणीश को राखी यहां पर भान दी जा रही है कहा जाता है कि प्रभू की शरण में जब आप जाती है तो आपके सारी मनुकाबनाई पूरी होती है और आपके दुख और दर्द को प्रभू खड़ लेती है ऐसे में आज किस सेभार की शुरुवात कुछ सरह सी प्रभू श्री गणीश को दिखी तिलक यहां पर लगाया गया और अब देखे कि किस सरह सी प्रभू श्री गणीश को यहां पर राखी भान दी जा रही है तो बहुत खास स्विरिम आपको दिखा रही है जहांपर महंत की तपरा दिखिए कि किस रहसी प्रभूश्री गणीश को राखी आपर अर्पित की जा रही है राखी चड़ाई जा रही है दिखिए एक बज़ कर 32 मिनिट तक भद्रा था बद्रा काल था ऐसे भी उस वक्त राखी नहीं भांदी जाती है मनाई होती है राखी बांदने को लेकर अश्रुप कहा जाता है लेकिन जैसे ही एक बज़ कर 32 मिनिट के बाद का वक्त शुरू हुआ बहने अपने भाईयों को राखी बांदने लगी है उनकी कलाई पर रक्षा सूत्र भांदा जा रहा है लेकिन सबसे पहली प्रभु के दर्बार में पहुंच रही है और सबसे पहली राखी प्रभु को चड़ाई जा रही है अर्पित की जा रही है तो कुछ सरह की तस्वीर जैपूर के प्रतम पूझनी है भगवान श्री गणिश का ये वो मंदिर मोती ढूंडी मंदिर जहां पर आमतोर पर भगदूर दराज से पहुंच सी है लेकिन आज तस्वीर है इसलिए खास हो जाती है क्योंकि आज प्रतम पूझनी भगवान श् इस मिनिट का ये जो मूरत है बहुत ज़्यदा शुब है और ये देखिए प्रभू की कलाई पर किस तरह से राखी यहां पर भांदी जा रही है बहुत खास तस्वीर है प्रभू श्री गणेश की ये वो कलाई जिस पर रक्षवा का सूद्र है जैपुर की मोती डूंगरी मंदर से ये लाइफ तस्वीर आपकी टैली विज्जन स्क्रीन पर बेहत खास तस्विरे में आपको दिखा रही है मोती डूंगरी गडेश मंदिर से यह तस्विरे जहाँ पर मोती डूंगरी गडेश मंदिर की मेहन के लाश्वर्मा दिखी के सरह सी राखी भांती हो यहाँ पर नज़रा रही है प्रभु श्री गडेश को पहली राखी प्रभूश्री गणेश को खास तस्विर हम आपको दिखा रही है प्रभू की कलाई पर किस तरहस इस राखी को भाण लागे आपने देखा होगा मोती ढूंगरी गणेश मंदिर और प्रभूश्री गणेश हम सभी की समस्ति जैपूर वास्यों की रक्षा करते हैं तो ऐसे में रक्षा का सूत्र राखी भी उनकी कलाई पर यहां पर भाली गई दो तस्वीर हम आपको दिखा रही हैं प्रतम पूझनिये भगवान श्री गणेश की पहली तस्वीर दूसरी तस्वीर जैपूर के अराथ है गोविन देव जी की तस्वीर और दोनों तस्वीरे बहुत खास है और जैपूर वासियों के दिल के दोनों ही बहुत करीब है क्योंकि हर बुधवार जैपूर वासी मोती डूरी गणिश मंदिर जाना नहीं भूलते हैं प्रभू का अशुरवाद जरूर लेते हैं और गोविन देव जी मंदिर में तु देखिए सुभा से शाम ही भक्तु का अधिक जवानकारी लिंगे हमारे साथ हमारे सयुगी नरीश शर्मा भी बने हुए मोती डूरी गणिश मंदिर के अगर बात करें नरीश तो देख पारें कि किस तरह सी प्रभू की कलाई पर यहां पर राखी बांदी गई है प्रभू श्री गणिश हम सभी की रक्षा करती है उनकी कलाई पर रक्षा सूत्र यहां पर बांदा गया है वो यहां पर रक्षा बनने किस परदर पे बगवान जो गणपती है उनको उन्होंने राखी बेट की है राखी बांदी है और कामना की है पूरे प्रदेश वाश्यों के लिए बगवान जो गणपती है वो रक्षा करें तमाम प्रदेश वाश्यों के लिए तो सम्झती की क बहुआन गणेजी परपिच्की है और अब यह जो राकिया है इन राकियों को बहुआन गणेजी को तमस्ति पहर पाद मैं जो पर इस राके दी जायें है वह जो हार है ऊब देख पारे हैं थी बड़ी संथ्पेया में जो वक्तिजन है, वो भी यहाँ पर आये हैं, राकी लेके आये हैं, वभवान गने जी पार्पछी पो उफ sammaखी है और इसके बाद यहां पे हुवारब कलाश सर्मा है, उन्हों preparation पती कि जो में पात्य चर्पार हैं, परशाद ह्वार के नियुकला देखन यह नहीं पार दोड़ा ने रहा है। शाहे बात करें आने वाले समय में तो कि वह भी मनाए जाएगा उसके तैयारिया भी यहां पे शुरू हो चुकी है वह भी लगाता जो अपर महिने जब बने से मुद्वाएगा वह भी उत्रों यहां पर रहेगा लेकिन आज उपकी बड़ा चोहार है रचाबंदन पर चोहार है और इस चोहार पे यहां पे बवान गिनेजी को राकी बानने के लिए वक्तिजन पहुंचे हालांकि हल्की बारिश हो रही है और इस बारिश के पीज में भी बड़ा लगाता है और पहुंच रहे हैं तो कि आज पूरे दिन पर जो है वह रच्छा वंदन का जोहार मना ज है वह यहां भी बेंच की जारी है और कामना की जा रही है कि बगवान गनपती है उनकी रख्षा करें और ऐसी जो तामना है मनत एला शर्माने जो फोजा की है पहले गणेजी की उसके बाद आखिवान दी है और आखिवानने के अब्समें उन्हें पर देश वास्य के लिए बिल्कुल नरीज जी बहुत शुक्रिया अपनी जानकारी साज्वा करी और देखी कि इस सरह से यहां पर राखी बांदी जा रही है पर राखी रक्षा करने के तुँ चड़ाई जाता है जो पुक्ष नक्षत्र को जो रक्षा तुत्र बांदा जाता है वो कवच वो अथरो शीष का कवच है जो अथरो शीष को मांत्रित कर बागवान को सब्सक्राइब्ड़ें कि अतर्षीष में सुनना सुनाना देखना ये सारे उसके अंडर एंदर आक्ति और सब उसम्याब्ट है कि सुनने वाले की विरक्षा करो देखने वाँक्षा करो और मेरे भक्षों की विरक्षा करो ंर है Korea वाले की सुनने वाले की करनेवाले की सब्सक्रायरा इसलिए वो रख्षाचुत्र कि यह रख्षाचुत्र करना के गलाता है, इसमीं भेहन अपने भाई अमंत्रित करती है और निविदन करती है कि मेरी आप सभी दुश्कम्नों से सभी मेरी व्यादाओं से मेरी रक्षा करें बगवान गणिजी माराज कर सभी को पून राशिवाद रहे हैं और सब सुख संब्रति से अपना जीवन व्यक्तित करें यही मेरा संदेश है भगवान गणिजी माराज का शिवाद है